नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं वीरेंद्र शर्मा एस चंद के यूट्यूब चैनल टेस्ट प्रिपरेशन में। आज हमारा टॉपिक रहेगा साधारण ब्याज, और साधारण ब्याज का जो बेसिक है मैं शुरुआत करने जा रहा हूं, और इस पर दो टॉपिक आपके डिपेंड होंगे, और इसके तुरंत बाद आपको मिलने वाला है चक्रवृद्धि ब्याज। तो चक्रवृद्धि ब्याज से पहले आपको साधारण ब्याज अच्छे तरीके से क्लियर करना है, क्योंकि ये दो टॉपिक हमारे डिपेंड होते हैं। तो दोनों में देखिए जो नाम होते हैं वो पहले आपको सीखने हैं। सबसे पहला नाम हमारा इसमें यूज होता है मूलधन, इंग्लिश में इसको प्रिंसिपल बोलते हैं। अब ये दो नाम से मिलकर बना हुआ है, मूल प्लस धन। मूलधन का मतलब मूल प्लस धन। मूल होता है देखिए व्यक्ति का अपना पैसा, मूल होता है अपना पैसा, धन यानी रुपए। तो जो धन ब्याज पर दिया जाता है, जो धन ब्याज पर दिया जाता है, जो पैसा ब्याज पर दिया जाता है उसको मूलधन कहा जाता है। व्यक्ति का जो अपना पैसा होता है उसको मूलधन कहते हैं। जो पैसा ब्याज पर दिया जाता है उसको मूलधन कहा जाता है, ये हमें ध्यान रखना है। सेकंड हमारा होता है मिश्रधन। मिश्रधन का मतलब होता है अमाउंट। अब इसके नाम से क्लियर है, देखिए इंग्लिश में इसको अमाउंट बोलते हैं, इसके नाम से क्लियर मिश्र धन। मिश्र का मतलब दो पैसा आपस में मिलाया जाए, तो मिश्र धन का मतलब है जो पैसा ब्याज लगाकर उल्टा लिया जाए, यानी कि मूलधन प्लस ब्याज। तो जिस धन में जिस धन में ब्याज को जोड़ दिया जाए, यानी व्यक्ति जो पैसा ब्याज लगाकर वापस मांगे उसको मिश्रधन कहा जाता है। तीसरा जो होता है हमारा ब्याज। अगर आपको ब्याज का फॉर्मूला देखना है तो ये माइनस हो जाएगा, तो ब्याज बराबर हो जाएगा आपका मिश्रधन माइनस मूलधन, मिश्रधन माइनस मूलधन। सबसे पहले इंटरेस्ट यानी ब्याज के बारे में आपको समझना है। कोई भी व्यक्ति अपना पैसा किसी दूसरे व्यक्ति को इसलिए दे ताकि उसके पैसे के बदले में वो दूसरा व्यक्ति कुछ अतिरिक्त पैसा दे, तो उसको ब्याज कहा जाता है। तो ये आपके नाम है जो कि आपको क्लियर रहने चाहिए। नेक्स्ट, साधारण ब्याज का जो फॉर्मूला होता है वो हमें आना चाहिए, मूलधन गुना दर गुना समय अपॉन हंड्रेड, यानी कि P R T upon hundred. साधारण ब्याज अगर आपको चाहिए तो मूलधन गुना दर गुना समय को आप सौ से डिवाइड कराएंगे। अगर यहां से आपको दर का फॉर्मूला बनाना है तो आप इनके पक्ष बदलेंगे, सौ इधर आ जाएगा, साधारण ब्याज गुना सौ अपॉन हो जाएगा मूलधन गुना समय।
अगर हमको यहाँ से रेट निकालना है तो ये इधर आ जाएगा साधारण ब्याज गुना सौ बटे मूलधन गुना समय। दूसरा, आपको अगर यहाँ से समय निकालना है तो समय और दर को आप चेंज कर दीजिए। समय का जो फॉर्मूला होता है वो साधारण ब्याज गुना सौ अपॉन मूलधन गुना दर। तो मेन हमारा ये ऊपर वाला फॉर्मूला होता है, इसी से मिलकर देखिए हमारे ये सारे फॉर्मूले बनते हैं। तो हमें याद रखना है इसमें जो फॉर्मूला यूज आप करते हैं, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुना दर गुना समय बटे सौ। एक बात हमें और याद रखना है, एक पॉइंट, साधारण ब्याज प्रतिवर्ष बराबर होता है, साधारण ब्याज प्रतिवर्ष बराबर होता है। साधारण ब्याज हमारा हर साल का बराबर होता है। अगर आपको पहले साल दस रुपये मिले तो अगले साल भी आपको दस ही रुपये मिलेंगे। पहले साल अगर बीस रुपये मिले तो अगले साल भी आपको बीस रुपये मिलेंगे। तो भाई आइए अब शुरुआत करते हैं अपना पहला टॉप क्वेश्चन, सरल अंकगणित का क्वेश्चन नंबर वन। सरल अंकगणित का आप अब जो क्वेश्चन है उनको हम स्टार्ट करते हैं करते हैं एक एक करके क्वेश्चन आपको और कंसेप्ट आपको सीखना है। छह हजार रुपये का छह परसेंट की दर से आठ महीने का साधारण ब्याज भी बताओ और क्वेश्चन में पूछा जा रहा है मिश्र धन भी बताओ। तो सबसे पहले साधारण ब्याज होता है, साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन। मूलधन होता है जो पैसे ब्याज पर दिए जाएं, मूलधन गुना दर गुना समय बटे सौ। हमारा जो मूलधन है वो क्वेश्चन में छह हजार है, दर हमारी क्वेश्चन में छह परसेंट है। देखिए ब्याज जो होता है वो हमेशा साल पे होता है। अगर महीने आपके पास है उसको तुरंत आपको साल में बदलना है, अगर दिन आपके पास है तो उसको तीन सौ पैंसठ से डिवाइड करना है। अब हमारे पास महीने और महीने को साल में बदलेंगे बारह से डिवाइड और गुना सौ। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चार से दो बार, चार से तीन बार, तीन से दो बार और इनकी मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ चालीस रुपये। तो क्वेश्चन में अगर साधारण ब्याज हमसे पूछा जाए तो आपको दो सौ चालीस रुपये लगाना है। अगर क्वेश्चन में मिश्र धन पूछा जाए तो मिश्र धन होता है आपका मूलधन प्लस ब्याज। मूल हमारा छह हजार है और ब्याज हमारा दो सौ चालीस है। अगर मिश्र धन पूछा जाए क्वेश्चन में तो आपको लगा के आना है छह हजार दो सौ चालीस, जो कि क्वेश्चन नंबर है आपका, ऑप्शन नंबर है आपका सी। जो भी क्वेश्चन मैं आपको पढ़ाऊंगा उसका विद मेथड और डायरेक्ट अप्रोच, अब इसमें कैसे आप डायरेक्ट कर सकते हैं वो भी आप देखें।
इसकी देखिए डायरेक्ट अप्रोच हम करते हैं। एक साल में छः परसेंट का ब्याज है, तो जितने भी साल हों इसको साल में लाइए आप। एक साल में अगर छः परसेंट का ब्याज है, जितने भी वर्ष आपके पास है गुना करेंगे तो आपको ब्याज प्राप्त होता है। यानी ब्याज जो होता है वो दर गुना समय की गुना करने पे प्राप्त होता है। छः से दो बार और दो से डिवाइड कराएंगे चार परसेंट। इसका मतलब आपको चार परसेंट का ब्याज मिल रहा है। पैसे हमारे पास छः हज़ार रुपये थे, तो छः हज़ार रुपये का यदि हम चार परसेंट करते हैं तो छः हज़ार रुपये का चार परसेंट अगर आप करते हैं तो ये दो सौ चालीस रुपये का ब्याज बनेगा। तो हमारा जो ब्याज आएगा वो दो सौ चालीस रुपये है। मूलधन हमारा छः हज़ार, दो सौ चालीस ब्याज है, तो छः हज़ार रुपये में अगर हम दो सौ चालीस रुपये ऐड करेंगे तो हमारा जो मिश्रधन आएगा वो बासठ सौ चालीस रुपये बनेगा। तो इस सवाल का जो राइट आंसर बनेगा वो ऑप्शन नंबर सी बनेगा। नेक्स्ट, पच्चीस सौ रुपये का पाँच परसेंट वार्षिक दर से दो सौ उन्नीस दिन का साधारण ब्याज बताइए। साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन, मूलधन हमारे पास है पच्चीस सौ गुना दर, रेट, रेट हमारे पास है पाँच गुना समय, समय मैंने बोला था यहाँ वर्ष पे होना चाहिए, अगर दिन है तो उसको तीन सौ पैंसठ से आप डिवाइड कराएंगे। मूलधन गुना दर गुना समय तीन सौ पैंसठ और गुना सौ। साधारण ब्याज होता है मूलधन गुना दर गुना समय बटे दो, तिहत्तर से पांच बार, तिहत्तर से तीन बार, दो जीरो से दो जीरो खत्म, पांच से पांच खत्म, आंसर आएगा पिछहत्तर रुपये। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि इस व्यक्ति को कितना रुपए ब्याज देना पड़ेगा, आंसर हमारा आएगा पिछहत्तर रुपए। डायरेक्ट अप्रोच अगर आपको करनी है तो एक साल का ब्याज पांच परसेंट है, तो आपको साल बनाना है, यहाँ पे तीन सौ पैंसठ से डिवाइड कराएं आप, ये तिहत्तर बार और डिवाइड कराएंगे तीन परसेंट। इसका मतलब व्यक्ति का जो ब्याज बनता है वो तीन परसेंट बनता है पच्चीस सौ पे। पच्चीस सौ रुपये का तीन परसेंट अगर हम करें तो हमारा जो राइट आंसर बनेगा वो आएगा पिछहत्तर रुपये। तो इस सवाल का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी आएगा हमारा, सेवेंटी फाइव रुपीज। नेक्स्ट, बत्तीस सौ रुपये अगर आदमी ने चार अप्रैल दो हज़ार बारह से सोलह जून दो हज़ार बारह तक यूज किए, बोला जा रहा है पांच परसेंट की दर से साधारण ब्याज कितना होगा। देखिए अगर आप चार अप्रैल को पैसा देते हैं और सोलह जून तक के लिए पैसा देते हैं, जिस डेट में पैसा दिया जाता है वो डेट काउंट नहीं की जाती है, और जिस डेट को पैसा लिया जाता है वो डेट आपको काउंट करनी है। तो अप्रैल देखिए तीस दिन का होता है तो चार तारीख काउंट नहीं होगी, अप्रैल में बचे छब्बीस दिन। जिस तारीख को पैसा लिया जाता है वो डेट काउंट नहीं की जाती है, तो चार अप्रैल को पैसा लिया, चार दिन छोड़ दो, अप्रैल तीस का होता है छब्बीस दिन। अप्रैल के बाद आएगा मई, मई पूरा काउंट होगा इकतीस। जून में आप पैसा ले रहे हैं सोलह तारीख को, तो जून में पूरे सोलह दिन काउंट होंगे। टोटल आप इन्हें प्लस करेंगे तिहत्तर दिन।
तिहत्तर दिन। अब साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन, मूलधन हमारे पास बत्तीस सौ, दर हमारे पास है क्वेश्चन में पाँच परसेंट, मूलधन गुना दर, समय हमारे पास है तिहत्तर दिन और दिन को वर्ष पे लाना है तीन सौ पैंसठ से डिवाइड करें, मूलधन गुना दर गुना समय बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो, तिहत्तर से पाँच बार, पाँच से पाँच खत्म, तो आंसर आएगा बत्तीस रुपये। तो इस सवाल का जो सही आंसर निकलेगा ऑप्शन नंबर ए निकलेगा। नेक्स्ट, किसी धन का साधारण ब्याज की दर से आठ परसेंट की दर से तीन साल का मिश्रधन छह हजार नौ सौ चवालीस रुपये है। पूछा जा रहा है कि वो धन कितना है। यानी कि ये जो टाइप आपके सामने आया है इसमें मिश्रधन आपको गिवन है और मूलधन आपको निकालना है। तो सबसे पहले हम सरल अंकगणित का जो सॉल्यूशन है उसको समझते हैं। मूलधन आप एक्स रुपये मान लें। अब मिश्रधन होता है मूलधन प्लस ब्याज। मूलधन हमारा एक्स है और इस पर ब्याज, साधारण ब्याज होता है मूलधन गुना दर समय बटे सौ बराबर आएगा छह हजार नौ सौ चवालीस। छह हजार नौ सौ चवालीस। वापस दोबारा देखें, मूलधन हमें नहीं पता, आप एक्स रुपये मान लो, मूलधन उस पर ब्याज, ब्याज होता है मूलधन गुना दर गुना समय बटे सौ बराबर छह हजार नौ सौ चवालीस। इसका सॉल्यूशन करते हैं, सौ एक्स में चौबीस एक्स जोड़ेंगे एक सौ चौबीस एक्स, नीचे आएगा आपका सौ बराबर छह हजार नौ सौ चवालीस रुपये। इससे आप डिवाइड कराएंगे, ये जाएगा छप्पन बार और क्रॉस गुना करेंगे तो आंसर आएगा छप्पन सौ। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर बनेगा वो ऑप्शन नंबर बी बनेगा। तो मिश्रधन होता है साधारण, मिश्रधन होता है मूलधन प्लस ब्याज। मूल आपको नहीं पता, आप एक्स मान लो और उस पर ब्याज। सेकंड आपका जो मेथड है वो भी आप देखें, एक साल में आठ परसेंट ब्याज हो तो तीन साल का जो ब्याज बनेगा वो चौबीस परसेंट आपको ब्याज मिलेगा। अगर एक साल में आठ परसेंट ब्याज है और साधारण ब्याज जो होता है वो प्रत्येक वर्ष बराबर होता है, तीन साल में चौबीस परसेंट। अगर क्वेश्चन में मिश्रधन आपको दिया हुआ है, मिश्रधन होता है मूल प्लस ब्याज, तो परसेंटेज को, ब्याज को अगर मिश्रधन में बदलना है परसेंटेज को, तो सौ परसेंट पैसा होता है चौबीस ब्याज तो एक सौ चौबीस। देखिए मूलधन सौ परसेंट माना जाता है और चौबीस ब्याज एक सौ चौबीस, एक सौ चौबीस परसेंट की वैल्यू बनेगी छह हजार नौ सौ चवालीस, एक परसेंट की वैल्यू बनेगी आपकी छप्पन, सौ परसेंट की वैल्यू आपकी बने जाएगी छप्पन सौ रुपये। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर बनेगा वो हमारा ऑप्शन नंबर बी बनेगा। नेक्स्ट, किसी धन का साधारण ब्याज की दर से दो साल का मिश्रधन आपको दिया गया है और साढ़े तीन साल का मिश्रधन आपको दिया गया है। पूछा जा रहा है मूलधन प्लस ब्याज बताइए। अब इस सवाल को आप ध्यान से देखें, दो साल का मिश्रधन है सतासी सौ रुपये, दो साल का मिश्रधन है सतासी सौ रुपये और साढ़े तीन साल का मिश्रधन आपका बना है छियानवे सौ रुपये। साढ़े तीन साल का जो मिश्रधन बना है वो छियानवे सौ रुपये बना है। अगर हम इसको ध्यान से देखें तो डेढ़ साल बढ़ चुका है। डेढ़ साल बढ़ने से देखिए यहाँ पे नौ सौ रुपये बढ़ चुके हैं। डेढ़ साल बढ़ने से नौ सौ रुपये बढ़े हैं। अब अगर आप ध्यान से देखें, डेढ़ साल बढ़ने से अगर नौ सौ रुपये बढ़े हैं तो ये डेढ़ साल का ब्याज हो गया। भाई डेढ़ साल बढ़ने से आपका पहले हो रहा था सतासी सौ, अब मिल रहा है छियानवे सौ। तो जो पैसा बढ़ेगा वो ब्याज होता है और वो भी डेढ़ साल का। इसका मतलब एक साल का ब्याज अगर आपको निकालना है तो छह सौ रुपये आएगा। डेढ़ से डिवाइड कराएंगे छह सौ रुपये। अगर एक साल का ब्याज आपका छह सौ रुपये बनेगा तो दो साल का ब्याज बनेगा बारह सौ रुपये। इसका मतलब मिश्रधन का मतलब होता है मूल प्लस ब्याज, मिश्रधन का मतलब होता है मूल प्लस ब्याज। और मैंने दो साल का जो ब्याज है वो पता कर लिया, सतासी सौ रुपये में अगर बारह सौ रुपये ब्याज है तो मूलधन आएगा पिछहत्तर सौ रुपये, मूलधन आएगा पिछहत्तर सौ रुपये। वापस दोबारा देखें, डेढ़ साल बढ़ने से नौ सौ रुपये बढ़ चुके हैं। एक साल का ब्याज अगर आपको पता करना है तो छह सौ रुपये, जब एक साल का ब्याज छह सौ रुपये तो दो साल का ब्याज बारह सौ। सतासी सौ रुपये में बारह सौ रुपये अगर ब्याज है तो मूलधन आएगा पिछहत्तर सौ रुपये। अब हमसे दर पूछी जा रही है। दर का फॉर्मूला होता है साधारण ब्याज, तो ब्याज आपका मिला एक साल का छह सौ, साधारण ब्याज गुना सौ बटे मूलधन, मूलधन पिछहत्तर सौ। समय हमारे पास है, आपने जो ब्याज लिया है वो एक साल का लिया है। दर का फॉर्मूला होता है साधारण ब्याज गुना सौ बटे मूलधन गुना समय। मैंने सारी वैल्यू पुट कर दी। दो जीरो से दो जीरो, पच्चीस से तीन बार, पच्चीस से चार बार, तीन से दो बार, तो आंसर आएगा आठ परसेंट। तो इस सवाल का जो राइट आंसर निकलेगा वो ऑप्शन नंबर ए निकलेगा। नेक्स्ट, साधारण ब्याज कि किस दर से कोई धन आठ साल में डबल हो जाएगा? किस दर से कोई धन आठ साल में डबल हो जाएगा, दर पूछा जा रहा है। अगर मैं इस क्वेश्चन में मूलधन सौ रुपये मान लेता हूं और मुझे ये पैसा डबल करना है, डबल का मतलब सौ रुपये मेरे पास थे और मुझे सौ रुपये के दो सौ करने हैं। अगर सौ रुपये के दो सौ करने हैं तो ब्याज भी मुझे सौ रुपये की जरूरत पड़ेगी। हमसे दर पूछी जा रही है। दर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है साधारण ब्याज गुना सौ बटे मूलधन गुना समय। मूलधन हमारे पास सौ और समय हमारे पास है आठ साल। दर का फॉर्मूला बार बार मैं आपके सामने बता रहा हूं और स्टार्टिंग में लिख भी चुका हूं। दर बराबर होता है साधारण ब्याज गुना सौ मूलधन गुना समय।
वापस दोबारा देखें, मुझे अपना पैसा आठ साल में डबल करना है, तो अगर मैं सौ रुपये लेके चलूं, मेरे पास सौ रुपये थे और मुझको वो दो सौ रुपये करने पड़ जाएं, तो मुझे जो ब्याज चाहिए सौ रुपये चाहिए, गुना सौ मूलधन गुना समय, इससे ये कैंसिल, चार से पच्चीस बार, चार से दो बार, तो आंसर आएगा हमारा साढ़े बारह परसेंट। इस क्वेश्चन का राइट आंसर निकलेगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, एक व्यापारी ने पैंतालीस हजार रुपए का ऋण लिया, एक ऋण आठ परसेंट की दर से, कुछ ऋण बारह परसेंट की दर से, कुछ लिया आठ पर, कुछ लिया बारह पर, और पूछा जा रहा है आठ परसेंट पर कितना ऋण लिया। आठ परसेंट पर कितना ऋण लिया। अब सबसे पहले इस सवाल में दो परसेंटेज दी जाती है और कुछ पैसा लिया जाता है। अब ये जो दो अलग अलग परसेंट है, आप इनको पहले तो एक परसेंट माने। एक परसेंट कैसे देखिए, अगर आपसे आठ वाला पूछ रहा है, आठ वाला पूछ रहा है तो एक काम करेंगे, आप उल्टा मान लो। मैं ये मान के चलता हूं, माना सारा पैसा बारह परसेंट पे लिया है, मैं ये मान चुका हूं कि चलो ये आठ ना मान के बारह मान लो, क्योंकि आगे बारह है तो मैंने ये वाला आठ वाला भी बारह मान लिया, यानी उल्टा मानना है। अगर आठ वाला पूछा बारह मानो, बारह वाला पूछा आठ वाला मानो, तो आठ परसेंट वाला पैसा पूछ रहा है तो मैं ये मान चुका हूं, माना सारा पैसा लिया बारह पर। जब सारा पैसा बारह पे लिया तो पैंतालीस हजार रुपये का बारह परसेंट ब्याज, बारह परसेंट निकालेंगे तो ये आएगा चौवन सौ रुपये ब्याज। इसका मतलब मेरे हिसाब से जो ब्याज बनता है वो चौवन सौ बनता है, जबकि क्वेश्चन में एक साल का ब्याज दिया है चवालीस सौ चालीस रुपये। मेरा जो ब्याज है वो चौवन सौ, क्वेश्चन में चवालीस सौ चालीस, तो नौ सौ साठ का अंतर आ रहा है। मेरे हिसाब से जो दोनों ब्याजों में अंतर आ रहा है वो नौ सौ साठ का। अब ये नौ सौ साठ का अंतर क्यों आ गया? क्योंकि आपको यहाँ पे आठ मानना था और आपने बारह मान लिया, तो इसका मतलब परसेंटेज में चार का अंतर है। तो एक परसेंट बराबर आएगा दो सौ चालीस, सौ परसेंट बराबर निकलेगा आपका चौबीस हजार। वापस दोबारा देखें एक बार इसको, अगर आपसे आठ वाली परसेंट पूछी जाए तो सारा पैसा बारह पे मान लो, पैंतालीस हजार का बारह परसेंट आएगा चौवन सौ रुपये ब्याज एक साल का, जबकि क्वेश्चन में ब्याज है चवालीस सौ चालीस। तो देखिए दोनों में जो अंतर आ रहा है वो नौ सौ साठ का है, और ये अंतर इस वजह से आ रहा है कि आपको यहाँ पे आठ मानना था और आपने बारह मान लिया, तो परसेंटेज में चार का अंतर, एक परसेंट दो सौ चालीस, सौ परसेंट बनेगा आपका चौबीस हजार। नेक्स्ट, छत्तीस सौ रुपये की राशि को दो भागों में इस प्रकार बांटो कि पहले भाग पर पांच परसेंट की दर से तीन साल का ब्याज। देखिए पहला जो भाग है उस पर एक साल का अगर पांच परसेंट ब्याज है, पहले भाग पर एक साल का पांच परसेंट ब्याज है, तो तीन साल का जो ब्याज बनेगा वो पंद्रह परसेंट बनेगा। दूसरा जो पार्ट हमारे पास है उस पर एक साल में पच्चीस बटे चार परसेंट का ब्याज बनता है और चार ही वर्ष हैं, तो दूसरे पार्ट का जो ब्याज है वो पच्चीस परसेंट है। और बोला जा रहा है ये दोनों के दोनों ब्याज आपस में बराबर हों। पहले भाग पर पंद्रह परसेंट ब्याज, दूसरे भाग पर पच्चीस परसेंट ब्याज, दोनों बराबर हों। पाँच से तीन बार, पाँच से पाँच बार, बराबर में वैल्यू उल्टा होता है। पहला पार्ट आपका पाँच बनेगा, दूसरा पार्ट आपका तीन बनेगा।
टोटल पैसा हमारे पास आठ रुपये और आठ की वैल्यू क्वेश्चन में छत्तीस सौ है। जब आठ हिस्से छत्तीस सौ के बराबर बनेंगे तो एक हिस्सा बनेगा साढ़े चार सौ रुपये के बराबर। और आपसे पूछा जा रहा है ये दोनों राशि बताइए। जब एक हिस्सा साढ़े चार सौ के बराबर तो पांच हिस्से बनेंगे बाईस सौ पचास के बराबर, और ये आपका बनेगा जीरो पाँच तिया पंद्रह और तेरह, तो ये आएगा आपका बाईस सौ पचास और तेरह सौ पचास, बाईस सौ पचास और तेरह सौ पचास। एक साल का पाँच परसेंट ब्याज हो, तीन साल का पंद्रह परसेंट। दूसरे पार्ट पर पच्चीस बटे चार की चार से गुना करोगे पच्चीस परसेंट, पाँच से तीन बार पाँच बार बराबर मान उल्टा होता है। टोटल आठ की वैल्यू आपको पता है, एक की वैल्यू साढ़े चार सौ, दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास देखिए दोनों पार्ट आ चुके हैं। नेक्स्ट, एक्स और वाई दो समान राशि साढ़े सात परसेंट वार्षिक दर से चार साल के लिए और पाँच साल के लिए उधार दी गई। बोला जा रहा है इन दोनों के ब्याजों में अंतर डेढ़ सौ रुपये का है, प्रत्येक को दी गई राशि बताइए। साधारण ब्याज हर साल का बराबर होता है। अगर एक साल का साढ़े सात परसेंट ब्याज है तो चार साल का जो ब्याज बनेगा वो तीस परसेंट बनेगा। दूसरे पार्ट का देखेंगे साढ़े सात परसेंट की दर से पाँच साल के लिए साढ़े सैंतीस परसेंट, साढ़े सात परसेंट के हिसाब से चार साल के लिए तीस और आगे मिलेगा साढ़े सैंतीस, दोनों के ब्याजों में अंतर आ रहा है साढ़े सात। साढ़े सात परसेंट डेढ़ सौ रुपये के बराबर है, तो हमारा एक परसेंट बनेगा दो के बराबर, बीस के बराबर। जब एक परसेंट बीस के बराबर बनेगा तो सौ परसेंट पैसा होता है दो हजार के बराबर। मैथ में देखिए वैल्यू सौ परसेंट होती है और आपको सौ परसेंट पैसे तक जाना है, तो पहले एक परसेंट पता करें, दो हजार रुपये, ऑप्शन नंबर सी। वापस दोबारा देखें, साढ़े सात परसेंट के हिसाब से पहला आदमी चार साल के लिए तीस होगा, साढ़े सात के हिसाब से पाँच साल के लिए साढ़े सैंतीस, दोनों में अंतर साढ़े सात, साढ़े सात परसेंट डेढ़ सौ के बराबर, एक परसेंट बीस के बराबर, सौ परसेंट आपका दो हजार के बराबर। नेक्स्ट, एक राशि का साधारण ब्याज की किसी दर पर दो साल के लिए निवेश किया गया। एक आदमी अपना पैसा दो साल के लिए लगा रहा है और बोलता है कि ये पैसा अगर वो तीन साल ज्यादा लगा दे, अगर एक साल में तीन परसेंट ज्यादा ब्याज मिलेगा तो दो साल में छह परसेंट अधिक ब्याज बनेगा। एक साल में अगर तीन परसेंट ब्याज मिलेगा तो दो साल का जो ब्याज है वो आपको छह परसेंट ज्यादा मिलेगा और छह परसेंट बराबर है बहत्तर के, एक परसेंट बराबर है बारह के, और मैथ में वैल्यू सौ परसेंट होती है जो कि बनेगा बारह सौ रुपये। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर बनेगा वो ऑप्शन नंबर ए बनेगा। एक साल में अगर व्यक्ति को तीन परसेंट ज़्यादा ब्याज मिलेगा तो दो साल में छः परसेंट ज़्यादा, और छः परसेंट वैल्यू बहत्तर के बराबर, एक परसेंट बारह, सौ परसेंट बारह सौ। नेक्स्ट, ब्याज पर धन देने वाले एक व्यक्ति को ज्ञात हुआ कि उसके धन पर ब्याज की दर अगर आठ परसेंट से सात सही तीन बटे चार परसेंट हो जाए, मतलब पहले जो ब्याज था वो आठ परसेंट था, बाद में हो गया इकतीस बटे चार परसेंट। इन दोनों का अंतर करेंगे तो एक बटे चार परसेंट का अंतर बनेगा। आठ चौक बत्तीस में से इकतीस गए, एक बटे चार परसेंट। इसका मतलब एक साल का जो अंतर बना है वो एक बटे चार परसेंट बना है। और क्वेश्चन में अगर एक साल है तो ठीक है एक बटे चार, अगर यहाँ पे दो साल होती तो फिर इसका डबल करते, एक बटे चार को दो से मल्टीप्लाई करें। एक साल का जो ब्याज है वो आठ परसेंट है और आगे इकतीस बटे चार, एक बटे चार परसेंट का अंतर है और वन बाई फोर परसेंट की कमी है इकसठ रुपये पचास पैसे के बराबर। क्रॉस गुना करें, एक परसेंट आपका बनेगा एक सौ पच्चीस के बराबर, एक परसेंट आपका बनेगा जीरो, पाँच चौक बीस, छः चौक चौबीस, दो के बाद पॉइंट, एक परसेंट आपका दो सौ छियालीस के बराबर। जब एक परसेंट दो सौ छियालीस के बराबर तो सौ परसेंट बनेगा चौबीस हज़ार छः सौ के बराबर, जो कि हमारा राइट आंसर बनेगा बी। अगर आठ से इकतीस बटे चार, एक बटे चार परसेंट का अंतर बराबर इकसठ पचास, एक परसेंट बराबर दो सौ छियालीस, सौ परसेंट बराबर आपका बनेगा चौबीस हज़ार छः सौ। नेक्स्ट, एक लड़की ने छः परसेंट वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर ऋण लिया और ये जो रेट है वो हर साल डेढ़ परसेंट बढ़ जाती है और तीन साल के लिए, मतलब हर साल डेढ़ परसेंट उस पर ब्याज बढ़ता है। छः परसेंट पे पैसा लिया, लड़की को पहले साल ब्याज देना पड़ेगा छः परसेंट, दूसरे साल ब्याज देना पड़ेगा साढ़े सात परसेंट और तीसरे साल ब्याज देना पड़ेगा नौ परसेंट। डेढ़ डेढ़ परसेंट हर साल बढ़ता है, तो ये ब्याज बना साढ़े बाईस परसेंट। इसका मतलब लड़की को जो ब्याज देना पड़ा साढ़े बाईस परसेंट की वैल्यू क्वेश्चन में इक्यासी नब्बे के बराबर है, तो साढ़े बाईस परसेंट बराबर होगा इक्यासी नब्बे के बराबर। पॉइंट हटाएंगे जीरो, नौ से डिवाइड कराएंगे पच्चीस बार, नौ से डिवाइड कराएंगे इक्यानवे सौ बार। सबसे पहले आपको सौ की वैल्यू पता करना है तो आप डायरेक्ट इसका चार गुना कर दें। इसका चार गुना करेंगे तो इधर भी आपको चार गुना करना पड़ेगा, चार नौ चौक छत्तीस, छत्तीस हजार चार सौ इस सवाल का राइट आंसर है, जो कि आएगा इनमें से कोई नहीं। देखिए लड़की का जो रेट है वो हर साल डेढ़ परसेंट बढ़ जाता है, पहले साल छः, अगले साल साढ़े सात, उसके पास नौ, साढ़े बाईस परसेंट ब्याज साढ़े बाईस परसेंट इक्यासी नब्बे के बराबर है। एक परसेंट आपका बनेगा नौ से डिवाइड कर लो तो पच्चीस हिस्से आपके इक्यानवे सौ के बराबर, और आपको सौ की वैल्यू पता करना है, चार चार गुना दोनों तरफ करेंगे तो आंसर आएगा छत्तीस हजार चार सौ। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
किसी धनराशि का एक तिहाई तीन परसेंट की दर पे, एक बटा छः भाग छः परसेंट की दर से, और क्वेश्चन में लिखा हुआ है शेष राशि। तो सबसे पहला काम आपको शेष राशि पता करना है। तिहाई हिस्सा पहले चला गया, उसके बाद एक बटा छः बाद में चला गया, दोनों का एलसीएम आएगा छः, तीन से दो बार, छः से एक बार, जोड़ेंगे तीन बटा छः। तीन बटा छः का मतलब आधा हिस्सा जा चुका है। अगर आप इन दोनों हिस्सों को जोड़ेंगे तो आधा हिस्सा जा चुका है। तो पहली बात जो शेष बचा हुआ है वो आधा हिस्सा बचा हुआ है। हमारे पास जो बचा है वो आधा हिस्सा बचा हुआ है। तिहाई राशि तीन परसेंट पर गुना करेंगे, एक बटा छः राशि छः परसेंट पर, बचा हुआ आधे को आठ परसेंट पर। अब इसका सॉल्यूशन करते हैं। ये बनेगा वन परसेंट, आगे भी वन बनेगा और आगे फोर बनेगा। तो देखिए एक साल का जो ब्याज बनेगा वो छः परसेंट है और क्वेश्चन में एक ही साल लिखा हुआ है, तो मेरे हिसाब से जो ब्याज बनेगा वो छः परसेंट बनेगा, जबकि छः परसेंट बराबर दिया है छः सौ के। अगर छः परसेंट छः सौ रुपये के बराबर है तो वन परसेंट होगा सौ रुपये के बराबर। अगर एक परसेंट आपका सौ रुपये के बराबर है तो मैथ में कोई भी वैल्यू सौ परसेंट होती है, सौ परसेंट वैल्यू बनेगी दस हज़ार रुपये के बराबर। दो दो जीरो आपको और बढ़ानी है। नेक्स्ट, ए ने बी को पाँच हज़ार रुपये दो साल के लिए और सी को तीन हज़ार रुपये चार साल के लिए साधारण ब्याज पर एक ही दर पर उधार दिए। उसने उन दोनों को ब्याज के रूप में बाईस सौ रुपये प्राप्त हुए। पूछा जा रहा है दर कितनी है। देखिए टोटल जो ब्याज आ रहा है वो बाईस सौ रुपये और दर हमसे नहीं पता, दर आर मान लेते हैं। तो साधारण ब्याज होता है मूलधन पाँच हज़ार, दर हमें नहीं पता, आर मान लो, समय हमारे पास है दो, अपॉन करेंगे हंड्रेड प्लस आगे वाला ब्याज आपको निकालना है, मूलधन हमारे पास है तीन हज़ार, दर हम मान चुके हैं आर और समय हमारा चार बटे सौ। बोला जा रहा है पहले वाला ब्याज और बाद वाला जो ब्याज है वो टोटल बना है बाईस सौ रुपये। इसका सॉल्यूशन करते हैं। दो जीरो से दो जीरो, दो जीरो से दो जीरो, ये आपका बनेगा सौ आर प्लस बनेगा एक सौ बीस आर और बराबर बनेगा बाईस सौ। दोनों को प्लस करेंगे दो सौ बीस आर बराबर बाईस सौ, आर बराबर आएगा टेन परसेंट। तो इस क्वेश्चन में आर की जो वैल्यू आएगी वो टेन परसेंट बनेगी, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, सबसे पहले इसका हम सरल अंकगणित का सॉल्यूशन देखते हैं, उसके बाद इसकी भी मैं डायरेक्ट अप्रोच आपको सिखाऊंगा। कोई पैसा बीस साल में डबल हो रहा है, अगर मैं मूलधन सौ रुपये मान लूँ तो मुझे अपना पैसा डबल करना है तो सौ रुपये के दो सौ, तो ब्याज भी आपको सौ रुपये चाहिए।
अगर मुझे सौ रुपये के दो सौ रुपये करने हैं तो मुझे ब्याज भी सौ रुपये चाहिए और बीस साल है। सबसे पहले दर पता करेंगे। दर बराबर होता है साधारण ब्याज गुना सौ बटे मूलधन गुना समय। मूलधन और समय बीस साल है। तो सबसे पहले मैंने रेट पता कर ली पाँच परसेंट। वापस दोबारा देखें, मुझे अपना पैसा डबल करना है, मतलब सौ रुपये अगर मैंने डाले तो मुझे दो सौ करने हैं, सौ रुपये के दो सौ करने तो ब्याज भी मुझे सौ रुपये चाहिए। तो साधारण ब्याज गुना सौ मूलधन गुना समय, दर मेरी पाँच परसेंट आ चुकी है। इसके बाद ये बोला जा रहा है मुझे अपना पैसा तिगुना करना है, मतलब अब आपको अपना पैसा तिगुना करना है तो समय पूछ रहा है। समय का जो फॉर्मूला होता है वो होता है साधारण ब्याज गुना सौ बटे मूलधन गुना दर। केवल दर और समय को आपको रिप्लेस कर देना है, केवल दर और समय को आपको रिप्लेस करना है, ये फॉर्मूला होता है। अब जो ब्याज है वो हमारा सौ रुपये है गुना सौ, मूलधन हमारा सौ रुपये है। देखिए मुझे अपना पैसा करना है तिगुना, तिगने का मतलब सौ रुपये थे, सौ के तीन सौ, सौ रुपये के तीन सौ करने तो ब्याज है दो सौ गुना सौ, मूलधन मैं सौ रुपये मान चुका हूं और दर हम निकाल चुके हैं पाँच परसेंट। तो इस सवाल का जो आंसर आएगा वो आएगा चालीस वर्ष। ये आपका मेथड था जो कि मैंने आपको सिखाया है। अब मैं इस क्वेश्चन के आपको डायरेक्ट अप्रोच सिखाने जा रहा हूं। देखिए इन क्वेश्चनों में हम डायरेक्ट अप्रोच लगा सकते हैं। बीस साल में तिगुना, बीस साल में आपका पैसा डबल हो रहा है और आपको ये पैसा तीन गुना करना है। दोनों संख्याओं में से आपको एक एक माइनस करना है। जितने भी गुना पैसा बोले एक एक घटाओ, दो, और इसमें से भी एक घटाओ, एक गुना वर्ष, चालीस वर्ष। यानी कि आप दोनों में से एक एक घटाओगे, पहले नीचे वाले को ऊपर लेंगे और ऊपर वाले को नीचे, एक एक घटाओ, दो बटे एक, और जो वर्ष है उससे गुना करेंगे। तो भाई आज की वीडियो में आपको मैंने साधारण ब्याज कराया है। इस वीडियो को करने के बाद अब आप सरल अंकगणित के सभी क्वेश्चनों पे प्रैक्टिस स्वयं करें। कोई भी क्वेश्चन आपसे नहीं होता है आप कमेंट जरूर दें, वीडियो को लाइक करें और हमारा चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.